Study Himachal की एक और सीरीज में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज डिस्कस करेंगे VeterinaryPharmacist के रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसको आपको मॉक टेस्ट की तरह लेना है और आपको चेक करना है आपकी प्रिपरेशन किस तरह से चल रही है। चलो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, who is the father of animal breeding? Animal breeding के जनक किन्हें कहा जाता है? देखिए दोस्तों, आप वीडियो को पॉज कर भी कर सकते हैं। आ, हमने वीडियो शॉर्ट बनाने के लिए हमने इसके जल्दी जल्दी आपको आंसर बता रहे हैं। आप सोच सकते हैं वीडियो को पॉज करके। इसका जो आंसर होगा वो होगा जे एल लश। इसका ए आंसर होगा जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who is the father of animal nutrition? Animal nutrition के जनक किन्हें कहा जाता है? ये फिर से महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसका जो आंसर होगा वो होगा एंटोनी लेवोसियर। ठीक है, एंटोनी लेवोसियर इसका आंसर होगा, बी इसका आंसर होगा। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए इनके बारे में चर्चा करें, जो एंटोनियम एंटोनी लेवोसियर थे वो father of nutrition and chemistry के जनक माने जाते हैं। इन्होंने 1770 में मेटाबॉलिज्म का भी आविष्कार किया था, इन्होंने डिस्कवर किया था। ठीक है, इन्होंने बताया था जो conversion of food and oxygen into heat and water in the body to produce energy. इन्होंने उसके बाद एक और 1800 ईस्वी में इन्होंने एक और आविष्कार किया था जिसमें उन्होंने पता लगाया था जो carbon, nitrogen, hydrogen and oxygen होते हैं वो प्राइमरी कंपोनेंट होते हैं किसके, फूड के। ये भी आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए दोस्तों, आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन चाहिए VeterinaryPharmacist के रिगार्डिंग, प्लस आपको जीके सेक्शन चाहिए, आ, ये दोनों आपको मिल जाएंगे। आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, आपको हमारा व्हाट्सएप यहाँ पे नज़र आ रहा होगा, यहाँ पे हमारी टीम से आप बात कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following type of animal breeding is used to develop a pure line in any animal? इसका क्या आंसर होगा? वो होगा इन ब्रीडिंग, डी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, a feed industry come into existence in our country. जो कि जो फीड इंडस्ट्री है वो कब अस्तित्व में आई थी? इसका क्या आंसर होगा? वो होगा, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 1961 में अस्तित्व में आई थी, बी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, most popular fine wool breed of world कौन सी है? Most popular fine wool breed वो कौन सी है? सोचिए। इसका जो आंसर होगा मैरिनो, मैरिनो इसका आंसर होगा, डी इसका आंसर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, anything that promotes growth and development of the animal is, क्या चीज़ चाहिए होगी growth and development of the animal? वो है न्यूट्रीमेंट, ए इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is the highly contain contagious viral diseases of cattle? सोचिए इसका क्या आंसर होगा, इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू।
इसका होगा B, rinderpest. Next question देखते हैं। The first edition of nutrient requirement of primary cattle by National Research Council NRC was published in the year, कब हुई थी पब्लिश ये बताइए। इसका जो आंसर होगा वो होगा सी 1945 इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। First feeding standard using crude protein, carbohydrates and fat in feed, इसका क्या आंसर होगा? इसका होगा मॉरिसन स्टैंडर्ड के तहत ही ये काम होता है। इसका जो होगा बी आंसर होगा। इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। देखिए एक स्टैंडर्ड बताता है, मतलब कि आप मान के चलिए जैसे विभिन्न तरह के पशु होते हैं उनके शारीरिक कार्यों की कैसे वृद्धि की जाए, ठीक है, उन्हें विभिन्न वर्गों को खिलाए जाने वाले जो ही पोषक तत्व होते हैं, ठीक है, जिससे उसकी ग्रोथ हो जानवर की, इसके बारे में ये चर्चा करता है और एक ये स्टैंडर्ड क्वालिफाई करता है, मतलब स्टैंडर्ड इंगित करता है, बताता है कि इसी चीज़ से ये चीज़ें पशुओं को खिला के आ, उनके पोषक तत्व उनको मिलेंगे तो वो जानवर किस तरह से ग्रोथ करेंगे, इसके बारे में चर्चा करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which is the following is the yellow fever reference centre. देखिए येलो फीवर रेफरेंस सेंटर का जो आंसर होगा, सोच भी सकते हैं वीडियो को पॉज करके, वो होगा सेंट्रल इंस्टीट्यूट कसौली में, कसौली में देखने को मिलेगा। अब इसके बारे में चलो चर्चा करें, येलो फीवर किससे फैलता है आपको पता ही होगा। येलो फीवर का सबसे मेन जो फैलता है येलो फीवर मॉस्किटो से फैलता है। देखिए येलो फीवर की बात करें, एक वायरल डिसीजेज है जिसे हम नाम देते हैं हेमोरेजिक डिसीजेज, ट्रांसमिटेड बाय किससे होती है ये? इन्फेक्टेड मॉस्किटो से होती है। येलो फीवर को हम नेम जॉन्डिस से भी इसको रेफ़र करते हैं। इसमें जो सिम्टम आपको देखने को मिलते हैं येलो फीवर में, जैसे आपको फीवर हो सकता है, हेडेक हो सकती है, जॉन्डिस पीलिया हो सकता है, मसल पेन हो सकती है, वॉमिटिंग हो सकती है, ठीक है, थकावट हो सकती है, ये सब इसके सिम्टम हैं किसके, येलो फीवर के, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गिर ब्रीड बिलोंग टू, देखिए गिर ब्रीड जो आपको देखने को मिलेगी गुजरात में देखने को मिलेगी गिर ब्रीड, ठीक है। तो ये कहाँ पे पाई जाती है? गुजरात में है तो कहाँ पे पाई जाएगी? गिर फॉरेस्ट में पाई जाएगी। गिर फॉरेस्ट गुजरात में ही देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आउट ब्रीडिंग इंक्रीज, देखिए आउट ब्रीडिंग किसको इंक्रीज करता है, सोचिए।
इसका जो आंसर होगा बी होगा, ये भी आपको याद रखना है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The efficiency of utilization of protein for egg production in poultry in poultry, इसका क्या होता है, पोल्ट्री फार्म में जो efficiency and utilization of protein for egg production in poultry, इसका आंसर बताइए क्या होगा। इसका होगा 55%, ये भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए Slover syndrome and facial enzyme in cattle is caused by the consumption of, किसकी वजह से होता है facial enzyme and Slover syndrome किसकी वजह से होता है कैटल में, बताइए। इसका जो आंसर होगा माइक माइकोटॉक्सिन, ठीक है, माइकोटॉक्सिन, ये आपको याद रखना है, सी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Rumen protozoa was first observed by, इसका क्या आंसर होगा, इसका ए होगा, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Margo plicatus is present in the stomach of, इसका क्या आंसर होगा, इसका होगा हॉर्स। देखिए इसके बारे में बात करें, हॉर्स के लेफ्ट साइड एब्डोमेन में होता है और ये क्या करता है, सेपरेट करता है glandular and non glandular part of the body को, ये क्या करता है, सेपरेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Muscular stomachs of foal is known as, इसका क्या आंसर होगा सोचिए, इसका बी आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसको गिजार्ड के नाम से भी जानते हैं और दूसरा वेट्रिकुलस के नाम से भी जानते हैं, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कोमा शेप्ड, देखिए इसका आंसर क्या होगा सोचिए, इसका होगा हॉर्स ही इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A rich source of vitamin A is which of the following, इसका होगा fish liver oils. Next question देखते हैं। Gall bladder is absent in, इसका होगा horse. Human foot shaped spleen is present in, इसका होगा डॉग। दोस्तों आज के लिए इतना ही। आपको वीडियो अच्छी लगी तो शेयर जरूर करें। Thank you, have a nice day, God bless you all, bye bye.